स्टूडेंट्स, आज हम लोग जानेंगे Periodic Table के बारे में। Periodic Table जो हम अभी पढ़ेंगे उसको मोस्ले जी ने, मोस्ले साहब ने दिए हुए हैं और डिटेल में नहीं जाएंगे, शॉर्टकट में जाना है। शॉर्टकट में क्योंकि हमको ट्रिक है, याद करना है, कैसे याद करेंगे, क्योंकि अब Periodic Table अगर आपको याद नहीं रहेगा तो केमिस्ट्री समझ में नहीं आएगा। हर चीज़ Periodic Table पर ही डिपेंड है। ये कोर सब्जेक्ट, कोर चैप्टर है। Periodic Table में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट 118 है, जिसमें से नेचुरल 94 है, आर्टिफिशियल 24, मेटल 91, नॉन मेटल 20 और मेटल और नॉन मेटल का दोनों प्रॉपर्टीज रखने वाला 7 है। इसमें ब्लॉक जो है टोटल 4 ब्लॉक है। ब्लॉक का नाम एस, पी, डी और एफ है। ग्रुप 18 है और पीरियड 7। आप लेफ्ट से राइट तरफ जाएंगे तो 18, इसको first A, second A, third A भी क्या कहा जाता है। इस तरह से भी ग्रुप का नाम नामकरण किया गया है। और 1 2 1 2 3 4 5 इस तरह से भी आ, कहा गया है। जिसमें हम लोग जानेंगे फर्स्ट ए ग्रुप के बारे में, इसका कॉमन नेम क्या है। तो फर्स्ट ए ग्रुप को हम लोग अल्कली मेटल कहते हैं, सेकेंड ए ग्रुप को alkaline earth metal, third A group को बोरन फैमिली, फोर्थ ए को कार्बन फैमिली, फिफ्थ ए को नाइट्रोजन फैमिली और निक्टोजन भी कहा जाता है, सिक्स ए को ऑक्सीजन फैमिली या चाल्कोजन भी कहा जाता है, और सेवन ए को हैलोजन, और लास्ट में जो ये लास्ट वाला जो है इसको नोबेल गैस और इनर्ट गैस भी कहा जाता है। इसे हम लोग पहले भी पढ़े होंगे। आ, इसी तरह से आ, आते हैं फिगर में, समझते हैं फिगर में। फिगर में कैसे समझे समझेंगे किसको का क्या कहा जाता है, देखते हैं। आ, आ, ठीक है, इतना समझ गए होंगे। अब ये Periodic Table का एक चार्ट आएगा। अब चार्ट में देखिए, चार्ट में किसको एस कहते हैं, किसको ये, इस तरह से चार्ट को हम लोग इसको लेफ्ट साइड से जो ये वाला दो ठो है इसको एस ब्लॉक कहते हैं, और यहाँ से जो यहाँ तक है इसको पी ब्लॉक कहते हैं। ये जो है इसको डी ब्लॉक कहा जाता है, और ये नीचे वाला जो है इसको एफ ब्लॉक कहते हैं। तो फर्स्ट ए, ये रेड वाला जो है first A, second A, third A, fourth A, fifth A, six A, seven A, eight A. Left side में दो है, फर्स्ट ए और सेकंड ए। यहाँ से ग्रीन जो ग्रीन जो है पी ब्लॉक के शुरुआत में वो थर्ड है, फोर्थ है, उसके बाद फिफ्थ है, सिक्स है, सेवन है और एट है। इस तरह से नीचे में जो है एफ ब्लॉक है और बीच में येलो कलर का जितना भी है वो डी ब्लॉक में आता है। तो खास में एफ ब्लॉक का हम लोग को उतना ज़रूरी नहीं पड़ेगा, इतना बाकी का चैप्टर जो है समझ जाएंगे तो काफ़ी है। और ये बीच में ये देख रहे हैं ग्रीन ग्रीन, वो जो है आपका ग्रीन ग्रीन जो देखे वो मेटलॉइड्स है। तो हम याद करते हैं, याद करने का सबसे बढ़िया ट्रिक है, वो कैसे याद करेंगे तो फर्स्ट में है आ, ये जितना भी देखते हैं ग्यारह पॉइंट ग्यारह पॉइंट याद कर लीजिएगा तो समझे Periodic Table याद हो गया। इसको हम कहते हैं, जैसे हम पढ़ के सुना देते हैं एक दो, हली ना करब कसफर, दो में बेमग का सरबरा, तीन में ब अलगा इंटिल, चार में कसीगे सनपब, पाँच में नपस सब्बी, छः में ओस से टेपो, सात में फोन कल ब्रो विराट, आठ में हेने और कर सन रन। इस तरह से आप लोग याद करेंगे। इसका अब कैसे याद करेंगे तो देखिए कैसे समझेंगे कि कैसे हो गया, याद तो कर लिए लेकिन हुआ नहीं। तो जितने भी हम याद किए हैं अभी हली ना करब कसफर, अब उसको आप hindi में याद किए, अब उसको इंग्लिश में लिख, जैसे ह क्या चीज़ से होता है, एच से, ली क्या से होता है, एल आई से, एन ए ना से, के के से, रब आर बी से, कस C S, F R for F R से। इस तरह से, इस तरह से जो है हम लोग कर लेंगे। हाँ, पहली बार में सिर्फ के से क होगा, बाद में कि जितनी जगह क का उच्चारण आएगा वो सब जगह सी से होगा। जैसे देखिए बेमग का, बे मग का सर बारह, यहाँ पर का है, का सी ए से आया है, ब अलगा इंटिल, इसमें बी अलगा इंटी, कसी के सनपप, सी क, यहाँ भी क सी से आया है, S I germanium tin lead nitrogen phosphorus arsenic antimony bismuth, नौ प, इस तरह से याद कर लेंगे। और एक और है दो, दो पॉइंट, उसको हम लिख दिए हैं, आप देख लीजिएगा। ककास्ती बक्रमन फेकोनी कजन, यहाँ ककास्ती बक्रमन फेकोनी कजन, यजर नमो टकरूर पट। और एक रंगदारी स्टाइल में आप लोग बदमाशी भी करते होंगे, ला हफ्ता वरे वसीर, फिल्में भी देखे होंगे, आ, ला हफ्ता ऐसे इस तरह से आ, मांगा जाता है। तो आपने देख लिया आ, ला हफ्ता वरे वसीर।
आ, ये याद हो गया। अब आपको करना क्या है, इतना याद होने के बाद जैसे देखिए जितना है उसको Periodic Table के फॉर्मेट में बनाना। जैसे पहले में ये एस ब्लॉक का फर्स्ट पीरियड, फर्स्ट ग्रुप का हलीना करब कस पर, तो hydrogen, lithium, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, इस तरह से हम लोग बैठा लेंगे। उसके बाद बेमग का सरबरा, बे beryllium, magnesium, calcium, strontium, B A R A बारह रेडियम। आप लोग पढ़ लीजिएगा, ये Periodic Table में डिटेल में दिया हुआ है, आ, डिटेल में दिया हुआ है। जैसे हाइड्रोजन, लिथियम, हलीना करब कसपर, बे मग का सरबरा। अब तीसरे थर्ड ए में जाइएगा, ब अलगा इंटिल, कसिगे सनपब, नप अस सब्बी, ओ से टेपो, फोन कल ब्रो विराट, हेन्ने अर्कर सन रन। इस तरह से आप याद कर लीजिएगा। इस तरह से याद करने के बाद क कास्ती बक्रमन फेकोनी कजन, यजर नमो टकरूर पड। ये देखिए, ये एक दो तीन चौथा फोर्थ लाइन, फोर्थ लाइन में पोटासियम के बाद ककास्ती बक्रमन फेकोनी कजन, और एक मैजिक नंबर उसमें दिया हुआ है ऊपर से नीचे आने के लिए two eight eight eighteen eighteen thirty two. तो पहले का आ जाता है, जैसे हाइड्रोजन का होता है एक, उसमें दो जोड़ दीजिएगा, टू जोड़ दीजिएगा, आ जाएगा कितना थ्री। इस तरह से उसके बाद फिर एट हम दे देते हैं आपको यहाँ पर, ये स्लाइड में आप देख लीजिए मैजिक नंबर पहले वाला में शुरू का और लास्ट वाला में शुरू का होगा। उसके बाद जितना है उसमें एट एट एटीन एटीन बत्तीस इज होगा। और इस तरह से आ, याद हो गया। और रिवीजन कम से कम three five nine fifteen and twenty one days में कीजिएगा तो फॉर एवर के लिए याद रहेगा। Thank you. Like, subscribe और कमेंट कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल घंटी को दबा दीजिए।